So hello guys, welcome back again to the channel. तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि लास्ट हमने वीडियो में डिस्कस किया था कि अगर आपके WiFi Adapter जो हैं वो आपके विंडोज़ में आपको नहीं दिखाई देते, तो जैसे यहाँ पे ये WiFi Adapter अभी मेरे यहाँ पे प्रॉपरली वर्क कर रहा है, तो अगर आपकी विंडो में ये नहीं दिखाई देता, आप नोटिफिकेशन पे भी जाके आप देखते हैं तो यहाँ पे नेटवर्क में आपको वाईफाई नहीं दिखता, तो उसके पीछे क्या रीज़न हो सकते हैं। कुछ रीज़न्स जो हैं मैंने आपको कल आ, वाली वीडियो में बताए थे और कुछ रीज़न्स जो है मैं आज आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। कौन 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 सी ऐसी ऑप्शंस हैं जिसको हमें चेकआउट करना है। आ, तो चलो वही कुछ ऑप्शंस जो है मैं आपको आज भी बताने जा रहा हूँ। तो अपनी वीडियो जो है वो आज की शुरू करते हैं। स्टे ट्यून्ड, स्टे कनेक्टेड। आप इस वीडियो को कंप्लीट देखना, स्किप मत करना वीडियो को, क्योंकि कुछ स्टेप्स ऐसे हैं कि जो अगर आप वीडियो थोड़ी सी भी स्किप करते हैं तो वो स्टेप आपका छूट भी सकता है बीच में। तो अब जितने भी मैं आपको स्टेप्स या मेथड आपको बता रहा हूँ, उन मेथड्स में से कोई सा भी मेथड जो है वो आपके लिए काम कर जाएगा। लास्ट वीडियो में भी मैं, मैंने आप, आपके साथ छः मेथड जो हैं वो डिस्कस किए और उनमें से कोई भी मेथड जो है वो आपके लिए आपकी विंडो के अकॉर्डिंगली वो काम कर सकता है। तो अभी जो मैं विंडो यूज़ कर रहा हूँ आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ, मेरे पास जो विंडो है वो विंडो 10 यूज़ कर रहा हूँ, तो वो विंडो 10 प्रो जो है वो यूज़ कर रहा हूँ मैं, राइट। तो ये तो अभी इशू जो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ उस पर हम टॉपिक भी आ जाते हैं और वो चीज़ जो है वो मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए, जैसे यहाँ पे मैं आपको बता रहा था कि इस पर राइट क्लिक करके आप ट्रबल शूट जो है वो कर सकते हो। जो फर्स्ट ऑप्शन आपको मैं यहाँ पे चेकआउट करने के लिए बोल रहा हूँ, इसको ट्रबल शूट करना सबसे पहला जो है स्टेप वो हमारा यही रहता है कि हम इसको ट्रबल शूट कर लें। पे राइट क्लिक करके तो ओपन नेटवर्क ये ऑप्शन लेके यहाँ पे नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर इस पे जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे मेरे यहाँ पे ये चल रहा है तो it's fine right now, but अगर कोई प्रॉब्लम है तो मैं यहाँ पे अडाप्टर सेटिंग्स जो है ना, चेंज अडाप्टर सेटिंग ये भी कर सकता हूँ। चेंज अडाप्टर सेटिंग पे जाके हम देख सकते हैं यहाँ पे वाईफाई दिख रहा है मुझे, बट आपके केस में ऐसा होगा कि आपको ये वाईफाई यहाँ पे नहीं दिखाई देगा। तो आप यहाँ पे भी आपके भी चेक कर सकते हो, कई बार क्या होता है कि यहाँ से हमने डिसेबल कर लिया होता है, यहाँ पे ये ऑप्शन दिख रही होती है, लेकिन हमने क्या किया होता है, इसको डिसेबल कर दिया होता है। तो यहाँ से डिसेबल अगर रहेगा तो तब भी हमारे पास जो वाईफाई है वो ऑटोमेटिकली कनेक्ट नहीं हो पाता। देखिए इसके राइट क्लिक करने पे भी यहाँ पे आ रहा है, मैं इस पे कर रहा हूँ कि अगर मैं इसको अभी क्लिक करता हूँ तो ये डिसेबल हो जाएगा। तो अभी मुझे इसको डिसेबल नहीं करना। तो चलिए मैं अभी कुछ और ऑप्शंस वहाँ पे जाके आप ये सारी सेटिंग जो है वो चेकआउट कर सकते हो। अब चलिए अब चलते हैं हम स्टार्ट बटन के ऊपर, यहाँ जाके राइट क्लिक करके Device Manager इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे नेटवर्क अडाप्टर्स डिफरेंट ऑप्शन, जो भी आपके सिस्टम के अंदर हार्डवेयर इंस्टॉल्ड है, जो भी हार्डवेयर का पार्ट है वो आपको यहाँ पे भी दिखेगा, ठीक है ना। यहाँ पे इसके अंदर आपको दिख जाएगा। और इसमें दिखने के बाद आप क्या कर सकते हो, जिस भी पार्ट को आप चेक करना चाहते हो, जहाँ पे कोई इशू आ रहा है वहाँ एक्सपेंड कर सकते हो। देखिए इस पर क्लिक करता हूँ, ये खुल जाएगा। अभी मुझे जैसे नेटवर्क अडाप्टर है इसको चेक करना है तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। देखिए इस तरह से ऑप्शंस आपके पास आ जाती हैं। तो यहाँ पे आप देखिए ये बिल्कुल जितने भी ड्राइवर्स हैं वो प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। और कुछ जगहों में क्या होता है कि हमारे पास येलो मार्क आ जाता है इसके ऊपर, तो वो उसमें कोई इशू होती है। जहाँ पे येलो मार्क आपको दिखेगा तो उसमें कुछ इशू होगा, फाइन राइट नाउ, ठीक है। दैट्स वाई यहाँ पे आप देख सकते हो कि इंटरनेट जो है मेरा वो कनेक्टेड है, शो कर रहा है। बट मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ, अब उस पर ध्यान दीजिएगा। जैसे कि ये अभी हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे जाके आप व्यू में अगर आपको ये चीज़ नहीं दिखाई देती, ये ऑप्शंस नहीं दिखाई देते, या एक दो ऑप्शन ही यहाँ पे दिखाई दे देते हैं, तो आप शो हिडन डिवाइसेस यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। ब्लूटूथ डिवाइस पर्सनल ये हिडन थी तो वो भी इसने अभी इस अडाप्टर के अंदर, नेटवर्क अडाप्टर के अंदर जब मैंने व्यू टैब के ऊपर जाके शो हिडन डिवाइसेस किया तो ये भी हमें दिख गई ऑप्शन। तो आप ऐसा कर सकते हैं, अगर आपका WiFi Adapter आपको नहीं दिखाई देता तो हो सकता है वो यहाँ पे हिडन हो। एक्शन के ऊपर आके, ठीक है, स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस, इसको क्लिक कर लेना है। पहले अब मैं इसको फिर से हाइड कर लेता हूँ, तो देखिए वो भी गायब हो गया जो थी options WiFi direct virtual adapter, ये हिडन थी तो इसलिए ये मुझे पहले दिखाई नहीं दे रही थी। तो अब मैं फिर से इसको हाइड करके रख देता हूँ। तो कहने का मतलब कुछ फाइल्स आपकी जो हैं वो आपको यहाँ पे दिख भी सकती हैं और कुछ नहीं भी दिख सकती अगर वो हिडन है तो, ठीक है। दो चीज़ें हमने सीखी यहाँ पे, ये दो काम तो आपको करने हैं पहले, और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आपके जो प्रॉब्लम है उसको रेक्टिफाई करने में। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है जो कि हम Device Manager के अंदर आके कर रहे हैं। चलिए अब एक चीज़ और हम इधर देख लेते हैं इसी एक्शन बटन के अंदर। यहाँ पे क्या है, ऐड लेगेसी हार्डवेयर, अभी यहाँ पे आप इसको भी चेक कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पे जाके ऐड लेगेसी हार्डवेयर जो है इस पर क्लिक करता हूँ, अगर मैं डायलॉग बॉक्स जो है वो ओपन हो जाएगा। इस पे आने पे आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट क्लिक कर देना है, ठीक है। एंड नेक्स्ट जो दो ऑप्शंस आएंगे, एक रिकमेंडेड और एक एडवांस्ड। एडवांस्ड में ये कह रहा है search for and install the hardware automatically, तो install the hardware that I manually select, इस पर क्लिक करके, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करके आप इसको नेक्स्ट कर लेंगे। अब आप यहाँ पे किस हार्डवेयर को चेक करना चाहते हैं, किस हार्डवेयर पार्ट को सर्च करना चाहते हैं, वो आपको यहाँ पे खुद से डिसाइड करना है। जैसे अभी हम अगर हम वाईफाई की बात कर रहे हैं तो वो नेटवर्क अडॉप्टर्स के अंदर आता है, तो आप नेटवर्क अडॉप्टर पे क्लिक कर लेंगे एंड then next click कर देंगे। यहाँ से वेट करेंगे जब तक कि इस तरह की एक विंडो आपके सामने ओपन हो जाती है। और यहाँ पे आपको राइट साइड पे देखिए मैन्युफैक्चरर्स के जो नाम हैं वो शो हो रहे हैं और साइड में इधर जो है वो आपको उनके मॉडल्स जो हैं वो दिख रहे हैं। जैसे जहाँ पे ब्रॉडकॉम है तो आपको ब्रॉडकॉम के यहाँ पे मॉडल्स जो हैं हार्डवेयर के वो दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं select the device driver you want to install for this hardware, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, जैसे नेटवर्क वाईफाई की बात कर रहे थे तो मैं वही बता रहा हूँ, आपने उसी पे फोकस करना है। अभी आप इंटेल पे आगे इसको स्क्रॉल करके देखें, यहाँ पे आपको कहीं वाईफाई एडाप्टर दिखता है या नहीं दिखता है, वाईफाई ड्राइवर्स आपको दिखते हैं या नहीं दिखते। नहीं दिखे तो आप नेक्स्ट पे क्लिक कर लीजिए। इंटेल कॉरपोरेशन, यहाँ पे मैं पूरा डिटेल में आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ पे आने पे आप देखिए वाईफाई जो है ब्रांड, वायरलेस, एसी, ये डिफरेंट डिफरेंट जो आपके ड्राइवर्स हैं वो अब आपको यहाँ पे दिखना शुरू हो गए हैं। तो जो भी लेटेस्ट होगा यहाँ से आपको ड्राइवर अपने सिस्टम जो आपका सपोर्ट करता है और जो लेटेस्ट ड्राइवर है यहाँ से उसको पिक कर लेना। जैसे ये पिक कर लिया आपने, यहाँ पे क्लिक किया एंड then आपने क्या किया, इसको नेक्स्ट कर दिया। नेक्स्ट करने पे आप देखेंगे आपके ड्राइवर्स जो हैं वो इंस्टॉल होने शुरू हो गए हैं। देन यहाँ पे आने पे आपको इसको फिनिश कर देना है। जो भी आपके सिस्टम के अकॉर्डिंगली जो लेटेस्ट ड्राइवर्स हैं आपको वहाँ से इंस्टॉल करके यहाँ चेक करना है। विदाउट दिस येलो मार्क आपके यहाँ पे ये ड्राइवर जो है वो शो हो जाना चाहिए। तो मेरे सिस्टम में ऑलरेडी ये ड्राइवर्स जो हैं वायरलेस ए सी एट टू सिक्स फाइव जो है वो इंस्टॉल है। अगर आपके यहाँ पे जो लेटेस्ट ड्राइवर इंस्टॉल करने के बाद अगर उस ड्राइवर में कोई इशू आ रहा है, वो येलो मार्क नहीं जा रहा, तो आप उसको राइट क्लिक करके अनइंस्टॉल करके देन अपने सिस्टम को यहाँ से आपने क्या करना है, एक बार शट डाउन करके रीस्टार्ट कर लेना है। तो विंडो रीस्टार्ट होने के बाद आपके जो अपडेटेड ड्राइवर्स हैं वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे सिस्टम जो है उनको री इंस्टॉल कर लेगा और आपका जो ये वाईफाई का इशू है वो रिज़ॉल्व हो जाएगा। तो ये Device Manager के अंदर आके हम ये सारा काम जो है वो यहाँ पे कर सकते हैं, जिससे कि हमारे वाईफाई ड्राइवर जो हैं नेटवर्क अडाप्टर के साथ जो काम कर रहे होते हैं वो प्रॉपरली काम करना शुरू कर देते हैं। तो होप करता हूँ गाइस कि आपको ये प्रोसीजर समझ आ गया होगा, और अगर कोई इशू है तो you can write in the comment section. This is all for today's video. If you like this video and do subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon for the latest videos notification. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.